राधे राधे, भगवान की कृपा से आप सब अच्छे होंगे। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि अगर हमारे मन में ये तमन्ना है कि हम भी धनवान हों, हमारे पास भी वैभव और धन हो, तो हमें ये कार्य अवश्य करना चाहिए कि हमें अपने घर से कुछ चीज़ें कभी भी ख़त्म नहीं होने देनी है। जैसे कि छोटी इलायची को हमें अपने घर से कभी भी ख़त्म नहीं होने देना है। जैसे ही वो थोड़ी मात्रा में रह जाए तो बाज़ार से लाकर उसे एक शीशी में भरकर अपने किचन में रखनी चाहिए। और दूसरे है कि हमें कोई ना कोई नया वस्त्र अपनी अलमारी में अवश्य ही रखना चाहिए जो कि हमने यूज़ ना किया हो। अगर बाय चांस वो किसी दिन यूज़ करना पड़े तो उसकी जगह जल्दी से बाज़ार से लाकर दूसरा वस्त्र अवश्य ही रख देना चाहिए। जैसे कि कोई बिना सिला हुआ सूट या बिना प्रयोग की हुई साड़ी अवश्य ही अलमारी में रखनी चाहिए। ये माँ लक्ष्मी के निमित्त होती है कि जैसे हमने अपने कपड़े रखे हुए हैं, वैसे ही हमने माँ के लिए भी एक वस्त्र अपनी अलमारी में रखा हुआ है। और जो पुरुष भाई हैं, उन्हें भी अपनी अलमारी में बिना सिले हुए पैंट कमीज का कपड़ा या कुर्ता पजामा जो कि हमने यूज़ ना किया हो, वो अवश्य ही रखना चाहिए। ये भी भगवान के लिए ही होता है कि हम भगवान को ये बताते हैं कि हमने उनके लिए भी, उनके नाम का भी कोई वस्त्र अपनी अलमारी में रखा हुआ है, जैसे कि वो किसी कारणवश सिलवाना पड़ जाए या कोई रेडीमेड ही कपड़ा है पहनना पड़ जाए तो उसके बाद नया बाज़ार में ला, से लाकर दोबारा अलमारी में रख देना चाहिए। इससे माँ लक्ष्मी और विष्णु भगवान प्रसन्न होते हैं और वो कभी भी हमारे वस्त्रों में कमी नहीं होने देते। और हमें कभी भी जो गरम मसाले हैं अपनी किचन से ख़त्म नहीं होने देने चाहिए, जैसे कि दालचीनी और काली मिर्च। काली मिर्च पिसी हुई नहीं, जो कि दाने में होती है। काली मिर्च के दाने अवश्य ही किचन में होने चाहिए, इससे घर में गरीबी नहीं आती और हमारे घर में धन वैभव की बढ़ोतरी होती है।
दो या चार दाने एक सफ़ेद कागज़ में लपेटकर हमें अपने पर्स या जहाँ हम धन रखते हैं, वहाँ भी अवश्य ही रखने चाहिए। इससे हमारे धन को नज़र नहीं लगती और धन बढ़ता है। इस तरह से हमें इन चीज़ों का घर में ख्याल रखना चाहिए और ये कभी भी ख़त्म नहीं होने देनी चाहिए। और हमें घर के मंदिर से कभी भी पूजा वाली रुई जिससे कि हम जोत बनाते हैं या जो बनी हुई रेडीमेड जोत बाज़ार से मिलती है, वो भी कभी भी ख़त्म नहीं होने देनी चाहिए। जैसे ही वो ख़त्म होने लगे, पहले ही लाकर मंदिर में रख देनी चाहिए। और हमें अपने मंदिर में जो लाल मौली होती है, वो भी हमेशा रखनी चाहिए। वो घर की रक्षा के लिए मंदिर में होती है और वो कभी भी ख़त्म नहीं होने देनी चाहिए। इस तरह से हमें ये कुछ चीज़ें हैं जो कि हमारे घर में कभी भी ख़त्म नहीं होने देनी चाहिए। इससे माँ लक्ष्मी और विष्णु भगवान की कृपा बनी रहती है और कभी भी हमारे घर में अन्न, धन, वस्त्र की कमी नहीं होती। जय माता दी।